Hello student, welcome to our youtube channel commerce proficiency. आज की क्लास में कवर करेंगे एक नया चैप्टर, प्राइस और आउटपुट डिटरमाइन कैसे करते हैं monopoly में। लास्ट क्लास में हमने कवर किया था टॉपिक हमारे पास जो फर्म के रिगार्डिंग था, फर्म फर्म का इक्विलिब्रियम क्या कंडीशंस होती हैं। अगर अभी तक आपने लास्ट क्लासेस नहीं देखी परफेक्ट कंपटीशन वाली, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे YouTube channel commerce proficiency को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। Monopoly क्या होता है? यहाँ पे monopoly पोली जो दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, मोनो प्लस में पोली। मोनो का मतलब होता है सिंगल, पोली का मतलब होता है कंट्रोल, यानी कि यहाँ पे एक सिंगल ही सेलर का कंट्रोल होता है पूरी इंटायर मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किया जाता है एक मोनोपोलिस्टिक द्वारा, तो उसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता। पूरी इंटायर मार्केट के अंदर जो उसका कब्जा होता है, सिंगल सेलर वही होता है, तो वही फर्म होती है और वही इंडस्ट्री होती है। इंटायर मार्केट को कैप्चर करके रखता है यहाँ पे जो मोनोपोलिस्टिक होता है। जो टर्म है monopoly, ये ड्राइव की गई है ग्रीक वर्ड मोनोपोलिन से, जिसका मतलब होता है एक्सक्लूसिव सेल। यहाँ पे जो प्योर monopoly market स्ट्रक्चर एक ऐसा होता है जहाँ पे सिर्फ सिंगल फर्म होती है, एक ही प्रोड्यूसर होता है और जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किया था उसका कोई भी क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता। तो यहाँ पे जो monopoly होता है सिर्फ इसमें एक ही सेलर होता है पूरी मार्केट के अंदर, ना ही उसका कोई कॉम्पिटिटिव होता, ना ही कोई डायरेक्ट कॉम्पिटिटर, ना ही कोई उसका रिवलरस होता है। जैसे एग्जांपल के लिए इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की गई एक ही एजेंसी द्वारा, तो यहाँ पे जो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होता है उसके द्वारा पूरी, अ, मतलब सप्लाई की जाती है इलेक्ट्रिसिटी पूरे जो अपने पास टाउन होता है, जो एरिया होता है। You travels by railway train owned and run by government of India. ऐसे ही जो हमारे पास रेलवे होती है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा चलाई जाती है। तो यहाँ पे जैसे इलेक्ट्रिसिटी के अंदर स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की monopoly है, रेलवे के अंदर गवर्नमेंट की monopoly है। All these are examples of monopoly. तो ये सारे हमारे पास एग्जांपल्स है monopoly के। तो यहाँ पे कोई भी अदर सेलर्स नहीं होता मार्केट में जब monopoly एग्जिस्ट करती है। तो यहाँ पे जो monopoly होती है यहाँ पे कोई भी डिस्ट्रिक्शंस नहीं होता बिटवीन फर्म और इंडस्ट्री, क्योंकि ये दोनों एक ही चीज़ होती हैं, वही फर्म होती है और वही इंडस्ट्री होती है। The firm is the industry since it is the only producer in the market. Firm he industry होती है क्योंकि यहाँ पे सिंगल सेलर होता है इंटायर मार्केट के अंदर। The monopolistic is the price maker. तो यहाँ पे जो मोनोपोलिस्टिक होता है वो प्राइस मेकर होता है, खुद ही वो प्राइस बनाता है जिसपे उसने गुड्स को सेल करना होता है। He determine the price and the price will determine how much he is able to sell. तो यहाँ पे डिटरमाइन किया जाता है कि कितना प्राइस रहेगा, उस प्राइस के ऊपर कितना उसको सेल करना है, तो ये डिटरमाइन किया जाता है मोनोपोलिस्टिक द्वारा। तो यहाँ पे जो डिमांड कर्व स्लोप होता है इसका यहाँ पे डाउनवर्ड जाता है, डाउनवर्ड टू राइट, यानी कि राइट की तरफ डाउनवर्ड जाता है। डाउनवर्ड इसलिए जाता है क्योंकि अगर मोनोपोलिस्टिक चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल करे तो उसको प्राइस क्या करना पड़ेगा, बिलो करना पड़ेगा। अगर प्राइस कम करके सेल को बढ़ाएगा तो इस कारण से जो स्लोप जाता है डाउनवर्ड जाता है यहाँ पे डिमांड कर्व का।
यहाँ डिमांड कर्व की बात की गई कि डिमांड कर्व का स्लोप डाउनवर्ड होता है क्योंकि हम जानते हैं कि डिमांड और प्राइस के बीच में इन्वर्स रिलेशन होता है। अगर प्राइस हाई होता है तो डिमांड डाउन जाती है, अगर प्राइस डाउन होता है तो प्राइस डाउन होता है तो डिमांड बढ़ जाती है। तो यहाँ पे इन्वर्स रिलेशन होने के कारण जो डिमांड कर्व का स्लोप क्या होता है, डाउनवर्ड जाता है। डेफिनेशन कवर करते हैं यहाँ पे कोसवाइनस के हिसाब से जो monopoly एक ऐसी मार्केट सिचुएशन होती है जहाँ पे सिंगल सेलर होता है, कोई भी क्लोज सब्सिट्यूट नहीं होता कमोडिटी का। यहाँ पे बिल्कुल बैरियर लगाई जाती है एंट्री के ऊपर, यानी कि कोई भी नई फर्म है जो एंटर नहीं कर पाती इंडस्ट्री के सॉरी मार्केट के अंदर, क्योंकि इंडस्ट्री फर्म तो सिंगल मोनोपोलिस्टिक ही होता है, monopoly ही होती है। करेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स या assumptions क्या है monopoly की? सबसे पहले आती है वन सेलर और लार्ज नंबर ऑफ बायर्स। यहाँ पे सिंगल सेलर होता है और लार्ज नंबर ऑफ बायर्स होते हैं, यानी कि खरीदने वाले बहुत होते हैं लेकिन प्रोड्यूसर सिर्फ एक ही होते हैं। Monopoly के अंदर सिर्फ एक सिंगल प्रोड्यूसर होता है कमोडिटी का, वो सोल प्रोपराइटर भी हो सकता है, यहाँ पे ग्रुप ऑफ पार्टनर्स भी हो सकते हैं, जॉइंट स्टॉक कंपनी भी हो सकती है, स्टेट भी हो सकती है। यहाँ पे सिर्फ फर्म एक ही अकेली होती है जिसकी monopoly पाई जाती है, कोई भी इसमें फ़र्क नहीं होता इंडस्ट्री और फर्म के बीच में, क्योंकि वही फर्म है और वही इंडस्ट्री है। लेकिन जो खरीदने वाले जो बायर्स होते हैं, लार्ज नंबर ऑफ बायर्स होते हैं जो प्रोडक्ट को खरीदते हैं, तो यहाँ पे बायर्स है जो वो इन्फ्लुएंस नहीं कर पाता प्राइस को, लेकिन जो सेलर्स है वो जरूर इन्फ्लुएंस कर पाता है प्राइस को। नेक्स्ट आते हैं कि monopoly is also an industry. Monopoly अपने आप में फर्म भी होती है और इंडस्ट्री भी होती है। Under monopoly situation there is only one firm. तो monopoly सिचुएशन में क्या होता है कि एक ही फर्म होती है और वही क्या होती है, इंडस्ट्री होती है। तो यहाँ पे जो फ़र्क होता है इंडस्ट्री और फर्म के बीच में वो गायब हो जाता है, यहाँ पे कोई भी फ़र्क नहीं है between the study of the firm and industry, यानी एक ही चीज़ होती है, फर्म भी वही है और इंडस्ट्री भी वही है। नेक्स्ट आता है restriction of the entry of the new firms. तो यहाँ पे रोक लगाई जाती है कि नई भी नई फर्में जो एंटर नहीं कर पाएंगे मार्केट में, क्योंकि अगर नई फर्में एंटर कर जाएंगे तो फिर इसमें क्या होगा, कंपटीशन हो जाएगा। कंपटीशन जो मिटाने के लिए, monopoly क्रिएट करने के लिए, सिंगल कंट्रोल क्रिएट करने के लिए, तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है कि कोई भी नई फर्म है जो मार्केट के अंदर एंटर ना करे, ताकि एक सिंगल सेलर के हाथ में कंट्रोल रहे इंटायर मार्केट का, जिससे उसकी monopoly बनी रहे। Under monopoly there are some barriers और restrictions on the entry of new firms into monopoly industry. तो यहाँ पे कुछ रोक लगाई जाती है कि नई फर्में जो एंटर ना करें monopoly इंडस्ट्री के अंदर। These barriers may take several form as patent right. तो ये जो रोक लगाई जाती है किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, चाहे तो पेटेंट राइट लेकर के या फिर गवर्नमेंट लॉ के थ्रू, कोई भी इकोनॉमीज ऑफ स्केल के through. There is no competitor of a monopoly firm. तो यहाँ पे कोई भी कंपटीटर है जो नहीं होता monopoly फर्म का, क्योंकि यहाँ पे कोई भी एंट्री है जो नहीं कर पाती फर्म। जब नई फर्में एंटर नहीं कर पाएंगे इंडस्ट्री में तो आपस में जो कंपटीशन है वो भी क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट assumptions आते हैं नो क्लोज सब्स्टिट्यूट। जो मोनोपोलिस्टिक द्वारा प्रोडक्ट बनाया जाता है उसका कोई भी क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता। बायर्स को वही प्रोडक्ट है जो परचेज करना पड़ता है जो मोनोपोलिस्टिक द्वारा बनाया जाता है। The commodity produced by the firms should have no close substitute. यहाँ पे जो कमोडिटी बनाई जाती है उसका कोई भी क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता। Otherwise the monopolist will not be able to determine the price of his commodity as per his discretion. तो यहाँ पे अगर जो मोनोपोलिस्टिक अगर मान लो कि यहाँ पे सब्सटीट्यूट अवेलेबल होता तो फिर यहाँ पे जो हाथ से कंट्रोल था मोनोपोलिस्टिक का वो छिन जाता, तो वहाँ पे फिर वो जो मोनोपोलिस्टिक का वो इस लायक ना होता कि प्राइस जो कमोडिटी का अपने डिस्क्रिप्शन के हिसाब से डिटरमाइन कर पाता। क्योंकि हम आगे कंसेप्ट कवर करेंगे कि monopoly में क्या होता है कि ना प्राइस डिस्क्रिमिनेट कर पाता है जो मोनोपोलिस्टिक होता है। तो अगर यहाँ पे क्लोज सब्सटीट्यूट अवेलेबल हो जाएगा तो फिर वो जो मोनोपोलिस्टिक होता है वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाएगा प्राइस को। तो आगे वो कंसेप्ट आएगा, उसको बेटर तरीके से समझेंगे। जब कंसेप्ट आएगा तो यहाँ पे सिर्फ इतना समझते हैं कि क्लोज सब्सटीट्यूट नहीं होता। अब इसी कारण से जो हमारे पास मोनोपोलिस्टिक होता है वो कंट्रोल कर पाता है जो प्राइस होता है कमोडिटी का। डेफिनेशंस कहते हैं बोल्डिंग के हिसाब से जो प्योर monopoly फर्म होती है एक ऐसी होती है प्रोड्यूसर जो कमोडिटी ऐसी प्रोड्यूस करते हैं जहाँ पे कोई भी इसका इफेक्टिव सब्सटीट्यूट नहीं होता, प्रोड्यूसर का अदर फर्म कोई भी ऐसे प्रोडक्ट को नहीं बना पाती जो एक मोनोपोलिस्टिक द्वारा प्रोडक्ट बनाया जाता है। नेक्स्ट होती है प्राइस मेकर। यहाँ पे जो प्राइस बनाया जाता है वो किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, वो मोनोपोलिस्टिक खुद से जो प्राइस डिटरमाइन करके चलता है वो खुद ही प्राइस मेकर होता है, क्योंकि यहाँ पे कंट्रोल जो होता है प्राइस के ऊपर वो उसका होता है मोनोपोलिस्टिक का होता है। A monopolistic is a price maker, यहाँ पे खुद ही मोनोपोलिस्टिक प्राइस को बनाता है। प्राइस मेकर इज वन, तो ये प्राइस मेकर क्या होता है, who has got control over the supply of the product. तो यहाँ पे क्योंकि सप्लाई के ऊपर कंट्रोल है, यहाँ पे जो मोनोपोलिस्टिक होता है, monopolistic has full control over the supply of the commodity. यहाँ पे जो सप्लाई की जाती है प्रोडक्ट की वहाँ पे पूरा कंट्रोल पाया जाता है मोनोपोलिस्टिक द्वारा। तो ऑन द अदर हैंड दूसरी तरफ यहाँ पे जो लार्ज नंबर ऑफ बायर्स होते हैं, लेकिन जो डिमांड होती है सिंगल बायर की वो एक बहुत ही कम होती है, अपने आप में बहुत कम पोर्शन होता है। अगर टोटल मार्केट की डिमांड के कंपेयर किया जाए तो एक सिंगल बायर की डिमांड के, तो यहाँ पे बहुत कम डिमांड का जो पार्ट रहता है एक सिंगल सेलर का। Hence the buyers has have to pay the same price as fixed by the monopolistic. तो यहाँ पे जो बायर्स होता है वो उसको वही प्राइस पे करना पड़ता है जो मोनोपोलिस्टिक द्वारा जो डिटरमाइन किया जाता है। दूसरे वर्ष में अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो प्राइस होता है कमोडिटी का वो किसके अंदर कंट्रोल पाया जाता है, मोनोपोलिस्टिक कंट्रोल में पाया जाता है। जो मोनोपोलिस्टिक होते हैं अगर सप्लाई को बढ़ा देता है तो उसको प्राइस क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, क्योंकि बड़ी सप्लाई को बेचने के लिए यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कमोडिटी को बेचने के लिए जो मोनोपोलिस्टिक होगा उसको प्राइस बिलो रखना पड़ेगा, कम रखना पड़ेगा, ताकि उससे ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई कर पाए और उसके जो जितना भी स्टॉक है वो सारा सेल हो जाए। If the reduce if he reduce the supply, अगर सप्लाई को रिड्यूस कर देता है मोनोपोलिस्टिक तो यहाँ पे प्राइस क्या कर सकता है, वो बढ़ा सकता है, क्योंकि अगर सप्लाई कम होता है तो प्राइस क्या होने शुरू होते हैं, बढ़ने शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट assumptions आती है प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे अलग अलग बायर से जब अलग अलग प्राइस चार्ज करते हैं मोनोपोलिस्टिक, उसको बोलते हैं प्राइस डिस्क्रिमिनेट होना। A monopolistic may be able to charge different price for the same product from different customer. तो यहाँ पे उसके पास प्रोडक्ट तो एक ही रहता है, लेकिन वो क्या करता है कि अलग अलग कस्टमर से अलग अलग प्राइस चार्ज करता है अपने प्रोडक्ट का, तो उसको बोलते हैं price discrimination. Absence of supply curve, तो यहाँ पे एब्सेंस ऑफ सप्लाई कर्व का मतलब क्या है कि जो monopolistic does not have a supply curve independent of demand. The monopolist simultaneously examines demand, hence marginal revenue and cost, hence marginal cost with when deciding how much to produce and what to charge. Under monopoly, marginal cost curve is not the supply curve. It is because monopolistic can sell different quantity of the commodity at a different prices.
यहाँ पे अब्सेंस ऑफ सप्लाई कर्व का मतलब क्या होता है कि जो मोनोपोलिस्टिक होता है वो टाइम टू टाइम चेकिंग करता रहता है डिमांड की और कॉस्ट की, ताकि उसके बेस पे वो बता सेट कर सके, यानी कि अपना डिसाइड कर पाए कितना प्रोड्यूस करना और कितना प्राइस चार्ज करना है कंज्यूमर से अपनी कमोडिटी का। जो यहाँ पे हमारे पास monopoly होता है, यहाँ पे जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व होता है वो सप्लाई कर्व नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जो मोनोपोलिस्टिक होता है वो डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटी को सेल करता है अलग अलग प्राइजेस पे। तो इस तरीके से हमारे पास ये assumption थी। नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे नया टॉपिक। ऐसी रेगुलर क्लास देखने के लिए आप मेरे youtube channel commerce proficiency को subscribe, like और शेयर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखकर आपकी स्टडी बूस्टअप हो।